navodaya yog में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग सिल्वर वेडिंग पाठ में बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे और इनको बहुत अच्छे से तैयार किया गया है, इसलिए पूरा देखें और अच्छे अंक पाने के लिए तैयार हो जाएं। किशन दा का पूरा नाम क्या था? कृष्णानंद किशन कृष्णनंद कृष्ण पांडे। तो इस पाठ में यशोधर बाबू के माध्यम से किशन दा का पूरा नाम कृष्णानंद पांडे था और उनसे यशोधर बाबू जी इतने अत्यधिक प्रभावित थे कि अपना हर काम वो उनकी उपस्थिति में भी उनके अनुसार ही करते थे और जब उनकी मृत्यु हो गई तब भी उनको ध्यान में लाकर उनसे पूछकर ही करते हैं। तो उनका बड़ा इस कहानी में प्रभाव है किशन दा का। यशोधर बाबू का पूरा नाम क्या है? जब सिल्वर वेडिंग पार्टी की तैयारी हो रही थी तो वाई डी पंत लिखा हुआ था कहाँ पर? इनके आवास के बाहर। और इस वाई डी पंत का पूरा नाम है यशोधर पंत, जो कि बड़े बाबू से सेक्शन ऑफिसर बन गए थे और अभी भी पैदल ही अपने ऑफिस से घर तक आते जाते थे। तो यशोधर पंत इस कहानी के केंद्रीय पात्र हैं, इनको यशोधर बाबू कहते हैं। और यशोधर बाबू को अपनी घड़ी कहाँ से मिली थी? शादी में गिरी हुई मिली थी, गिफ्ट में या बर्थडे गिफ्ट थी? तो जब चड्ढा ने इनका हाथ पकड़ा और कहा, बाबू यह है बड़े बाबू आपकी चूनेदानी का क्या हाल है? तो चूनेदानी सब दिन के घड़ी के लिए आया था जो थोड़ी बड़ी साइज की थी। तो यशोधर बाबू ने कहा कि यह घड़ी हमें अपने शादी में मिली थी, तब से हम 25 सालों से इसे चला रहे हैं ये और हमें बहुत ही अधिक प्रिय है, रोज रोज बदलने वाले में नहीं है। तो शादी में इनको घड़ी मिली थी। अब देखिए यशोधर बाबू को किशन दा ने कितने रुपए उधार दिए। यशोधर बाबू जब गए थे दिल्ली तो इनके पास कुछ भी नहीं था, ढंग के कपड़े भी नहीं थे। तो किशन दा ने इनको पैसे उधार दिए, कितने? 50 रुपए। उस 50 रुपए में यशोधर बाबू ने अपने लिए बढ़िया ढंग के कपड़े बनवाए और बचे हुए कुछ पैसे अपने घर भी भेज दिए। तो कितना जबरदस्त था, कितना पैसे का मूल्य था उस समय, 50 रुपए में बहुत कुछ हो जाता था। यशोधर बाबू की शादी कब हुई थी? क्योंकि उसी के हिसाब से फिर इनकी सालगिरह मनाई गई थी। 6 फरवरी 1947, फरवरी 1951, 12 फरवरी 1947, 8 फरवरी 1942। तो इस कहानी के अनुसार 6 फरवरी 1947 को यशोधर बाबू की शादी हुई थी, जिसके 25वें साल बाद उनकी सिल्वर वेडिंग मनाई गई। तो इसे आप लोग याद रखें।
यशोधर बाबू दिल्ली में कहाँ रहते थे? Connaught Place, Gol Market, Vikas Nagar, Saket. तो यशोधर बाबू जब उस जमाने में रह रहे थे उन्नीस सौ इकहत्तर के लगभग, तो उस समय गोल मार्केट में रहा करते थे और उस समय गोल मार्केट के एक मंजिली मकानों को तोड़कर बहुमंजिली इमारतें बनाई जा रही थी। यशोधर बाबू का ऑफिस किस चीज़ से आते जाते थे? अपने ऑफिस को कैसे आते जाते थे? तो आपको पता है कि वह पैदल ही आते जाते थे और उनके लड़के कहते थे कि पापा आप स्कूटर से आए जाया करें, लेकिन वो स्कूटर उन्हें समहाउ इम्प्रॉपर मालूम देता था और कार वो अफोर्ड नहीं कर सकते थे, इस वजह से वो और साइकिल से आने जाना उनको बच्चों को ख़राब लगता था, तो बेचारे क्या करें, अपने ऑफिस से घर तक, आवास तक पैदल ही आया जाया करते थे, जिससे उनके किराए का खर्चा भी बचता था। जिम्मेदारी सर पर पड़ेगी तो सब ठीक हो जाएंगे। सबसे पहले यह फिक्रा किसने कहा था जिसका इस कहानी में प्रभाव है? तो किशन दा ने इसको कहा था, जिसको यशोधर बाबू बार बार इसे कभी तंजिया कभी कैसे भी रिपीट करते रहते हैं। वो कहते हैं कि जिम्मेदारी सर पर पड़ेगी तो सब ठीक हो जाएंगे, लेकिन इस वक्तव्य को सर्वप्रथम किशन दा ने इस कहानी में कहा है और कहानी का नाम है सिल्वर वेडिंग। और इस सिल्वर वेडिंग को किसने लिखा है? मनोहर श्याम जोशी जी ने लिखा है, तो इसे याद रखें। और यह संबंधों पर आधारित कहानी। यशोधर बाबू ने किस ग्रंथ का प्रवचन सुना? गीता, कुरान, रामायण, बाइबिल। तो आप जानते हैं कि बिरला मंदिर में जाते समय वह घर वापसी के समय यशोधर बाबू कुछ समय तक रुकते थे और वहाँ पर वो गीता का प्रवचन सुनते थे और उसी प्रवचन में ही गीता के उन्हें जनार्दन शब्द मिला था, जो उनके जीजा जी का नाम था। तो यशोधर बाबू ने गीता पर प्रवचन सुना था और गीता महाभारत का एक अंग है और हिंदुओं का प्रमुख धर्म ग्रंथ है। यशोधर बाबू ने प्रवचन में किसका नाम सुना? राम का, कृष्ण का, जनार्दन का, ईसा मसीह का। तो यशोधर बाबू ने जब गीता प्रवचन में जनार्दन नाम सुना तो उन्हें अपने जीजा जनार्दन जोशी की याद आई, जो कि अहमदाबाद में रहते थे और काफी दिनों से बीमार थे। तो इस प्रकार से यशोधर बाबू ने प्रवचन में जनार्दन नाम सुना, इसे याद रखना है। और इस कहानी के केंद्रीय संबंधों की भूमिका पर इनका नाम है। जनार्दन यशोधर बाबू के किस रिश्तेदार का नाम, मतलब उसके किस रिश्तेदारी में क्या लगते थे?
तो आप सबको पता है कि यशोधर बाबू उनके जीजा लगते थे और वह चूँकि बीमार थे इसलिए यशोधर बाबू उनसे देखने भी जाना चाहते थे, लेकिन घर वालों के विरोध के कारण, चूँकि घर वाले कहते हैं कि ऐसे संबंध निभाने से क्या फ़ायदा जिससे कोई भी हमें लाभ ना हो, क्योंकि आजकल हम हर रिश्तेदारी को लाभ हानि के कैटेगरी में देखते हैं, तो इस प्रकार से उनका विरोध होता है, उनके बच्चे उनका विरोध करते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। किशनदा के मानस पुत्र थे, कौन थे भैया? गिरीश, भूषण, यशोधर बाबू या चड्ढा? तो किशनदा के मानस पुत्र थे यशोधर बाबू। मानस पुत्र कहते हैं मानसिक पुत्र को, माने इनके असली पुत्र तो नहीं थे, किशनदा ने शादी नहीं किया था तो उनके पुत्र कहाँ से होंगे, लेकिन वो बच्चे की तरह यशोधर बाबू को मानते थे। तो जो मानसिक रूप से अपने पुत्र की तरह मानने के कारण यशोधर बाबू को किशनदा का मानस पुत्र कहा गया है। तो किशनदा के मानस पुत्र यशोधर बाबू ही थे, इसे याद रखें। अपने जन्मदिन के शुभ अवसर पर यशोधर बाबू जब घर पहुंचे तो उनके हाथ में किस चीज का थैला था? गिफ्ट का, सब्जी का, मिठाई का, नमकीन का। चूंकि यशोधर बाबू को भी याद नहीं था कि हमारा जन्मदिन मनाया जा रहा होगा, तो प्रतिदिन की भांति सब्जियों से भरा थैला ले करके अपने घर जब पहुंचे तो उन्होंने देखा बहुत सारी कारें खड़ी हैं, बड़ी भीड़ भाड़ है। उन्हें वास्तव में अंदाजा ही नहीं हुआ कि मेरा घर है या किसी और का घर है। तो वह किसी कोने में दुबके रहे जब तक कार वाले चले नहीं गए। तो उनके हाथ में सब्जी का थैला था अपने जन्मदिन के अवसर पर। यशोधर बाबू के बड़े लड़के का क्या नाम है? गिरीश, चड्ढा, भूषण, कोई नहीं। तो गिरीश तो उनके साले साहब थे, दूर के रिश्तेदारी में लगते थे। चड्ढा उनके ऑफिस में काम करता था और भूषण ही उनका बड़ा लड़का था जो एक मार्केटिंग कंपनी में डेढ़ हजार रुपये प्रति माह की नौकरी करता था, प्लस अदर पर्क्स। तो कुल मिला करके इनके बड़े लड़के का नाम भूषण है। इनके कुल तीन लड़के और एक लड़की है। सभी पढ़ने लिखने में अच्छे हैं और एक लड़का तो I S L में भी सेलेक्ट हो चुका है। जब से तुम्हारा बेटा डेढ़ हजार माहवार कमाने लगा, यह शब्द किसने कहा था उनकी पार्टी में? भूषण ने, गिरीश ने, किशनदा ने, चंद्रदत्त तिवारी ने। तो उनके पार्टी में चंद्रदत्त तिवारी जी ने कहा था कि जब से तुम्हारा बेटा डेढ़ हजार कमाने लगा तब से सिल्वर वेडिंग भी मनाई जाने लगी, तो नई नई परंपराएं भी शुरू होनी चाहिए, ऐसा चंद्रदत्त तिवारी ने कहा था।
और गिरीश ने ही लेकिन यह योजना बनाई थी कि इनके जन्मदिन मनाया जाए, जिसने भूषण को फ़ोन किया, फिर सारा कार्यक्रम हुआ। यशोधर बाबू ने दो चार हज़ार का कर्जा किसके लिए लिया था? बेटी की पढ़ाई के लिए, बेटे की पढ़ाई के लिए, अपनी शादी के लिए, दोस्त की शादी के लिए। इस कहानी में है कि यशोधर बाबू ने कोऑपरेटिव से दो चार हज़ार की कर्ज लिया था अपनी शादी करने के लिए, क्योंकि उन्होंने अपनी शादी खुद ही अपने पैसों से अरेंज किया था उस ज़माने में। तो बहुत ही प्रगतिशील कदम था इस प्रकार से, लेकिन उन्हें उस समय पैसे नहीं थे तो उन्हें अपनी शादी के लिए कोऑपरेटिव से कर्जा भी लेना पड़ा था। उस समय दो चार हज़ार रुपये ही बहुत महत्व रखते थे, क्योंकि आपने देखा पचास रुपये में पैंट भी सिल गई, अच्छे कपड़े भी आ गए और घर भी भेज दिया पैसा। यशोधर बाबू की सिल्वर वेडिंग मनाने का सुझाव सबसे पहले किसने दिया? गिरीश ने, भूषण ने, किशनदा ने, चंद्रदत्त तिवारी ने। इस कहानी में गिरीश ने सबसे पहले भूषण को फ़ोन किया, जिससे यह पार्टी अरेंज हुई, मनाई गई। तो इस प्रकार से गिरीश ने ही यह कहा था कि भैया अपने पिताजी की सिल्वर वेडिंग मनाओ, जिसमें उनकी धर्मपत्नी भी अपने बालों में खिजाब लगाकर, ओटलाली लगा करके इस पार्टी में शामिल हुई, जो कि यशोधर बाबू को समाव हमेशा इम्प्रॉपर ही मालूम देते थे और वह आधुनिक मूल्यों से ज़्यादा इत्तेफाक नहीं रखते थे। किशन यशोधर बाबू के घर कब आया करते थे? प्रत्येक दिन रविवार को, सोमवार को, मंगलवार को, शनिवार को। तो इस कहानी के अनुसार प्रत्येक रविवार की शाम चार बजे किशनदा अपने मानस पुत्र यशोधर बाबू के घर आया करते थे और चाय की चुस्कियाँ होती थीं और फिर चूँकि वो गरम गरम चाय ही पीना पसंद करते थे, फिर प्रश्नोत्तर का कार्यक्रम भी होता था। यशोधर बाबू पट शिष्य की तरह से प्रश्न पूछते थे और किशनदा उसका उत्तर दिया करते थे, चूँकि बड़ा स्नेह था उन्हें। किशनदा से गमछा पहनकर बैठक में आने पर किसने टोका? यशोधर बाबू जब सारे मेहमान चले गए, कुछ ही रह गए, तब उन्होंने कहा, क्या सब चले गए? गोया गमछे में हम बैठक में आ सकते हैं। तो उनकी बेटी ने उन्हें टोका। उन्होंने कहा, बब्बा यू आर दिल्ली में, आपको गमछे में आना नहीं चाहिए। अब देखिए संबंध कैसे होते हैं कि बेटी तो खुद ही बिना बाह का टॉप पहने हुए है और नए परिवेश में है, लेकिन अपने पिताजी को पुराने परिवेश में रहने देना नहीं चाहती। तो ये आधुनिक मूल्य हैं जिसमें बड़े नहीं छोटे ही बड़ों को डांट रहे हैं, टिप्पणी कर रहे हैं। जो हुआ होगा से किसकी मौत हो गई थी? जो हुआ होगा से किसकी मौत हुई भाई इस कहानी में? तो किशनदा की। जब भी ध्यान करते हैं, यशोधर बाबू पूछते हैं कि किशनदा आप कैसे चले गए, तो हमेशा ही आता है कि जो हुआ होगा से ही उनकी मौत हुई। तो ये कहानी का केंद्रीय वक्तव्य है कि कोई जान नहीं पाता कि किस कारण से किसकी मौत हुई। रिटायरमेंट के बाद सब सूखते ही चले जाते हैं और वो सोचते हैं कि हम जीवन से भी रिटायर हो गए। गिरीश कहाँ काम करता था? दवा कंपनी में, पेंट कंपनी में, मार्केटिंग कंपनी में, ऑटोमोबाइल में। तो गिरीश एक मार्केटिंग कंपनी में काम करता था और उसी गिरीश ने ही, जो कि इनके यशोधर बाबू के रिश्ते में साले साहब लगते थे, और इनके बड़े बेटे भूषण को डेढ़ हज़ार रुपये प्रति माह की नौकरी दिलवाई थी, जो कोई उस ज़माने में बहुत ज़्यादा वेतन था, क्योंकि बहुत सारे ऑफिसों का वेतन उस समय सौ रुपये से ज़्यादा नहीं था। ऑफिस से लौटते समय यशोधर बाबू किस मंदिर में जाते हैं? हनुमान मंदिर, शिव मंदिर, जैन मंदिर, बिरला मंदिर। तो जब भी ऑफिस से लौटते हैं तो उसके पास में बिरला मंदिर पड़ता था, तो वहाँ होते हुए जाते हैं और वहाँ पर कुछ प्रवचन वगैरह भी सुनते हैं यशोधर बाबू, और प्रवचन सुन करके फिर तब वो सब्जी लेकर के घर जाते हैं। प्रतिदिन का उनका नियम था, जब से वो रिटायरमेंट के करीब खुद भी पहुँचे हैं तब से उन्होंने ऐसा कार्यक्रम शुरू किया है। यशोधर बाबू का प्राय किससे मतभेद होता है? मतभेद किससे होता है? अपने पड़ोसियों से, दफ्तर में अपने बेटे और पत्नी से, अपने अधिकारियों से। तो आप जानते हैं कि इस कहानी में अपने बेटे और पत्नी से यशोधर बाबू का बड़ा मतभेद रहता है और वो बेचारे बड़े मानसिक रूप से परेशान रहते हैं। वह सोचते हैं कि बच्चे काम करें, लेकिन कोई भी काम करना नहीं चाहता। इस वजह से सब्जी, दूध और ऑफिस के सारे काम यशोधर बाबू को खुद करने पड़ते हैं। तो इस प्रकार से अपनी जिम्मेदारियों के बोझ से दबे हुए प्राणी हैं। कहानी सिल्वर वेडिंग किसने लिखी? मनोहर श्याम जोशी ने, श्याम सुंदर जोशी ने, बलबीर सिंह जोशी ने या किशन दा ने? किसने लिखी भैया? तो मनोहर श्याम जोशी ने ये कहानी लिखी है और ये कहानी संबंधों पर आधारित है। एक परिवार की कहानी है जिसमें आपस में आधुनिक मूल्यों और प्राचीन मूल्यों के टकराव की यह कहानी है। तो हम सबके अपने परिवार में अपने माता पिता को बहुत ही स्नेह देना चाहिए और बहुत ही स्नेह से ये रहना चाहिए, ताकि हमारे संबंध हमारे बुजुर्गों से बहुत अच्छे बने रहें और हमें उनकी बातें भी सुनने का प्रयास हमेशा सदैव करते रहना चाहिए। सिल्वर वेडिंग कहानी में कौन सा वक्तव्य नहीं है? जो हुआ होगा, समूह proper, I can not insist it, या आप कौन है? तो कुछ कहानियों में बार बार कुछ शब्द आते रहते हैं, तो इसमें देखिए जो हुआ होगा बार बार कहते हैं, समूह प्रॉपर भी यशोधर बाबू कहते हैं, I can not insist भी कहा उन्होंने, लेकिन आप कौन है नहीं कहा है। इसका सही उत्तर है आप कौन हैं, यह इस कहानी में नहीं है। तो इस प्रकार से यह कहानी हम सबने इसके प्रश्नोत्तर को देखा। एक बार पुनः कहानी पढ़ के पढ़ेंगे तो आपको पूरा पाठ याद हो जाएगा, नहीं तो इस वीडियो को अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करें।